नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम आपके साथ Solar system और हमारे अर्थ पृथ्वी से रिलेटेड बहुत ही जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है उसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं और ये बहुत ही एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है Solar system में कितने ग्रह प्लानिट हैं? तो Solar system में दोस्तों पहले जो है नौ होते थे, पर अब हाल ही में आठ टोटल प्लैनेट्स हैं, ग्रह हैं और प्लूटो जो कि नौवां प्लैनेट था, ग्रह था, उसे अब जो है ड्वार्फ प्लैनेट में गिना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य सन को क्या माना जाता है? तो सूर्य सन जो है उसे हम स्टार मानते हैं, एक तरह का एक तरह का तारा मानते हैं, स्टार मानते हैं। और ये जो सूर्य है ये जो हॉट गैसेस है, गर्म हवा से बना हुआ है और इस ये जो है जो सारे प्लैनेट्स हैं उनके मध्य में ये स्थित करता है और इसी के स्टार जो है जो प्लैनेट्स हैं वो चारों ओर परिक्रमा करते हैं। और ये जो सूर्य है इसमें एक तरह का जो फोर्स है, पुलिंग फोर्स है, वही पूरे Solar system को बाइंड करके रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य जो सन है वो पृथ्वी अर्थ से कितने मिलियन किलोमीटर की दूरी पर है? तो वो है दोस्तों डेढ़ सौ किलोमीटर, यानी कि इसका जो बी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य सन की किरणें लगभग कितने समय में पृथ्वी अर्थ पर पहुंचती हैं? तो सूर्य की किरणें जो हैं दोस्तों वो एट मिनट, आठ मिनट में ही पृथ्वी पर पहुंच जाती हैं और जो लाइट है वो बत्तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल करता है, पर फिर भी इतनी जल्दी यानी कि सिर्फ आठ मिनट में ही सूर्य की किरणें पृथ्वी पर पहुंच जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पांचवा सबसे बड़ा जो ग्रह है, प्लैनेट है, वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों अर्थ। हमारी पृथ्वी जो है वो पांचवा सबसे बड़ा प्लैनेट है और ये जो है थर्ड नियरेस्ट है सन के, सन से तीसरे नंबर पे पास पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य सन के निकट में कौन सा ग्रह है? तो सूर्य सन के निकट में जो ग्रह पड़ता है वो पड़ता है दोस्तों मर्क्यूरी, यानी कि इसका जो सी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। और ये जो है सूर्य की परिक्रमा अट्ठासी दिन में, यानी कि जो मर्क्यूरी है, जो बुध ग्रह है, ये जो है अट्ठासी दिन में सूर्य की परिक्रमा पूरी कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस ग्रह को नीला ग्रह या ब्लू प्लैनेट भी कहा जाता है? तो नीला ग्रह या ब्लू प्लैनेट जो है दोस्तों वो हमारे पृथ्वी को ही कहा जाता है। वो इसलिए क्योंकि दो तिहाई हिस्सा, टू थर्ड जो पार्ट है अर्थ का, वो पानी से भरा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी का उपग्रह कौन है? तो पृथ्वी का उपग्रह जो है, जो है वो सिर्फ एक ही सैटेलाइट है और वो है दोस्तों मून। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा कितने दिन में पूरी करता है? तो चंद्रमा जो है पृथ्वी की परिक्रमा दोस्तों सत्ताईस दिनों में पूरी कर लेता है और जो इसका डायमीटर है दोस्तों वो वन क्वार्टर है अर्थ के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा जो मून है वो पृथ्वी की सरफेस से कितने किलोमीटर की दूरी पर है? तो वो है दोस्तों तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर, यानी कि इसका ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये जो चंद्रमा है दोस्तों ये इसका जो सिर्फ एक ही पार्ट है, एक ही हिस्सा है, वो हमें दिखाई देता है।
क्योंकि ये भी पृथ्वी के ओर, ये पृथ्वी के चारों ओर घूमता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा जो मून है उस पर पहली बार जो कदम रखा था वो व्यक्ति कौन थे? तो वो थे दोस्तों नील आर्मस्ट्रॉन्ग, यानी कि इसका जो ए ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। इन्होंने सन 1969 में पहली बार जो चंद्रमा है उस पर अपने कदम रखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मंगल ग्रह मार्स पे कितने उपग्रह हैं? तो मार्स पर जो है दोस्तों दो उपग्रह हैं, यानी कि आपने देखा होगा अर्थ के बाद ही दोस्तों जो है जो नेक्स्ट प्लैनेट जो आता है वो आता है Mars, Mercury, Venus, Earth, Mars. तो ये जो मंगल ग्रह है इस पे दो हैं और जो हमारा अर्थ है उस पे एक उपग्रह है जो कि मून है। और ये जो है दोस्तों 687 दिन में सूर्य की परिक्रमा पूरी कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बृहस्पति ग्रह जुपिटर पे कितने उपग्रह हैं? तो जुपिटर पे दोस्तों टोटल है 53 सैटेलाइट्स और इसी तरीके से जुपिटर के बगल में जो प्लैनेट है, जो ग्रह पड़ता है सैटर्न, उस पे भी टोटल 53 सैटेलाइट्स हैं, उपग्रह हैं। और ये जो है 12 साल इसे लगते हैं दोस्तों जो सूर्य की परिक्रमा है उसे करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एस्टेरॉइड्स जो हैं वो ज़्यादातर कहाँ पाए जाते हैं? तो एस्टेरॉइड्स जो हैं दोस्तों वो जो मार्स है और जो जुपिटर है, मंगल और बृहस्पति, बृहस्पति के बीच में जो ऑर्बिट्स हैं वहां पे ये जो है परिक्रमा लगाते हैं, ये जो है पाए जाते हैं एस्टेरॉइड्स। तो इसका जो सी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी ग्रह अर्थ कितने समय में सूर्य की परिक्रमा करता है? तो जो अर्थ है वो सूर्य की परिक्रमा दोस्तों हम बोलते तो हैं 365 डेज, पर वो एक्चुअली में 365.242 डेज होता है। इसके जो हर 6 घंटे हैं ये 4 साल तक ऐड होते हैं और तब जाके 4 साल के हिसाब से जो है ये हमारा जो लीप ईयर है वो आता है, यानी कि 366 डेज जो है का ईयर वो बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यूरेनस अरुण ग्रह पे कितने उपग्रह हैं? तो अरुण ग्रह पे दोस्तों 27 उपग्रह हैं और ये जो है यूरेनस, इसे ही हम अरुण भी कहते हैं हिंदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यूरेनस से ही, अरुण से ही रिलेटेड, जो अरुण ग्रह है वो कितने समय में सूर्य की परिक्रमा कर लेता है? तो वो है दोस्तों 84 साल, यानी कि 84 जो ईयर्स हैं उसे लगते हैं सूर्य की परिक्रमा करने में। और ये जो ग्रह है ये 7वें नंबर पे पड़ता है क्रम में, यानी कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये जो ग्रह है ये कुछ इस प्रकार से ये लाइन से ये यहाँ पे पिक में दिख रहे हैं। सबसे पहले जो ग्रह आता है वो आता है मर्क्यूरी, देन आता है वीनस, देन आता है अर्थ, देन मार्स, देन आता है जुपिटर, देन आता है सैटर्न और देन आता है यूरेनस और देन आता है नेपट्यून। तो यानी कि इस तरीके से ये 8 ग्रह आते हैं। ये सबसे पहले जो आपको इधर पे ग्रह दिख रहा है वही है मर्क्यूरी और यहाँ पे जो आपको दिख रहा है वो है नेपट्यून। प्लूटो जो है, जैसा अभी हमने आपके साथ डिस्कस किया, अब वो 9 प्लैनेट्स के हिसाब से इस कैट-, इस पर्टिकुलर जो संग्रह है उसके अंदर नहीं गिना जाता है, वो एक ड्वार्फ प्लैनेट जो है माना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी अर्थ पर सबसे ज्यादा पाई जाने वाली गैस कौन सी है? तो वो है दोस्तों नाइट्रोजन। लगभग 78% जो है ये पाई जाती है और इसके बाद जो सबसे ज्यादा गैस पाई जाती है पृथ्वी पर वो है ऑक्सीजन, जिसे कि हम O2 भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी ग्रह अर्थ की ऑर्बिट पे स्पीड कितनी है? तो पृथ्वी ग्रह की जो स्पीड है ऑर्बिट पे वो है दोस्तों 29.78 किलोमीटर पर सेकेंड, जिसे कि हम जो है लगभग तीन किलोमीटर पर तीस किलोमीटर पर सेकेंड भी कहते हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी ग्रह अर्थ कितने समय में अपने एक्सिस पे रोटेशन करती है, यानी कि वो जो है जो चक्र लगाती है वो कितने घंटे में लगाती है? तो वो है दोस्तों, हम बोलते तो हैं 24 घंटे, पर है दोस्तों वो 23 घंटे 56 मिनट 4 सेकंड, यानी कि इसका जो बी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। और आप दोस्तों जैसे कि हाँ, कुछ लोग को कंफ्यूजन भी रहता है, रोटेशन जो होता है वो होता है अपनी सतह पे ही जब पृथ्वी घूमती है उसे बोलते हैं रोटेशन। आप यहाँ पे पिक के जरिए इसे देख सकते हैं। और वहीं पे रेवोल्यूशन जो होता है वो सन के चारों ओर जब अर्थ जो है हमारी पृथ्वी परिक्रमा करती है तो उसको हम बोलते हैं रेवोल्यूशन। तो इसी के साथ दोस्तों हम इस, अ, पर्टिकुलर सीरीज को हम यहीं पर कंप्लीट करते हैं। अगर आपको ये जो सीरीज है वो पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।